अभी तक हमने चर्चा की वायुमंडल के संगठन और संरचना के विषय में और वायुमंडल के संगठन में उपस्थित जलवाष्प, धूलकण और गैसों के विषय में। और जब गैसों के बारे में पढ़ा तो हमने देखा कि वायु के भी प्रकार हैं, उसकी अलग विशेषताएं हैं। आज हम चर्चा करते हैं हाँ, वायुमंडल में उपस्थित इसी वायु के विषय में। इसका अपना एक समूह होता है जिसे हम वायु राशि या एयर मास के नाम से जानते हैं। वायु राशि, वायु राशि वायु का एक ऐसा समूह है जिसमें उस पूरे क्षेत्र में उसकी आर्द्रता और तापमान संबंधी जो विशेषताएं हैं वो लगभग समान होनी चाहिए। राशि, राशि शब्द से तो हम सभी परिचित हैं, चाहे वो किसान के खेत में सरसों का, सरसों की राशि हो या फिर वो चने की राशि हो। राशि मतलब ढेर या समूह, वो किसी भी चीज़ का हो सकता है। हम अभी बात कर रहे हैं वायु की राशि, उसके समूह या ढेर के विषय में। तो वायु राशि के बारे में जब हम बात करेंगे तो उसमें कुछ विशेषताएं होनी चाहिए, तभी हम उसे वायु राशि की संज्ञा या उपमा दे सकते हैं। अभी मैंने कहा आर्द्रता या फिर तापमान, ये जो विशेषताएं हैं उसकी, वो पूरे उस क्षेत्र में वायु राशि किसी एक मीटर के दायरे की बात नहीं कर रहे हैं हम। वायु राशि का अर्थ होता है वायु राशि का वह समूह, वह समूह का जो एरिया या क्षेत्र है वो हजारों वर्ग किलोमीटर से लेकर लाखों वर्ग किलोमीटर तक का भी क्षेत्र हो सकता है। और उस पूरे क्षेत्र में जो वायु उपस्थित है उस पूरे वायु के समूह में वहाँ पर आ, मैं फिर से रिपीट करूँगी कि उसकी आर्द्रता और तापमान संबंधी विशेषताएं जो हैं वो लगभग समान होनी चाहिए। इसे हम ऐसे समझ सकते हैं, आ, आप कल्पना कीजिए कि आपके सिर के ऊपर एक बड़ा सा बबल है, बुलबुला है, और वो बुलबुला किसका है? हम इसे हवा का बुलबुला मान सकते हैं। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये हवा का बुलबुला जितने वर्ग किलोमीटर, मैंने अभी कहा इसका जो एरिया है वो हजारों वर्ग किलोमीटर से लाखों वर्ग किलोमीटर तक हो सकता है। तो ये जितना बड़ा बुलबुला है, ये जहाँ पर जितने क्षेत्र में विस्तृत है उस पूरे क्षेत्र की आर्द्रता और तापमान संबंधी विशेषता लगभग समान है। या हम ये कह सकते हैं कि अगर इस बुलबुले के अंदर जो हवा उपस्थित है उसका तापमान जो है वो लगभग 24 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड है तो पूरे उस बुलबुले वाले एरिए में जितनी भी वायु उपस्थित है, हर क्षेत्र पर, हर जगह पर तापमान जो है वो लगभग 24 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। और यदि हम आर्द्रता की बात करें, यदि इसके किसी एक क्षेत्र पर लगभग 15 प्रतिशत आर्द्रता की मात्रा है तो हम ये कल्पना करेंगे या हम ये मानकर चलेंगे कि ये जितना बड़ा बुलबुला है, इस पूरे बुलबुले में आर्द्रता का जो प्रतिशत है वो लगभग 15 प्रतिशत होगा। तो हमने देखा कि वायु राशि में ये विशेषताएं तापमान और आर्द्रता में समानता की जो विशेषता है वो होनी ही चाहिए, तभी वो एक वायु राशि या एक वायु का समूह जो है वो कहलाएगा। हाँ, अब आ, हम ये देखते हैं कि इस वायु राशि आ, का अध्ययन करना हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है, हम क्यों वायु राशि का अध्ययन करें। बच्चों, वायु राशि का अध्ययन हमारे लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि आप आए दिन ये सुनते होंगे कि बंगाल की खाड़ी में ये चक्रवात आया है, अरब सागर में ये चक्रवात उत्पन्न हुआ है। चाहे वो चक्रवात कोई भी हो, किसी भी सागर में उत्पन्न हो, इन सब के लिए आवश्यक है वायु राशि। या मैं ये कहूँ कि इस चक्रवात के उत्पन्न होने के पीछे कारण ही है वायु राशि। चक्रवात का बनना, वाताग्र का निर्माण जो है वो भी वायु राशि की वजह से ही होता है, या पर्टिकुलर किसी स्थान की जो मौसम संबंधी विशेषताएं या मौसम संबंधी दशाएं जो परिवर्तित होती हैं, बदलती हैं, वो भी इस वायु राशि की वजह से ही होती है। इसलिए हमारे लिए ये बहुत आवश्यक है कि हम इस वायु राशि की पूरी विशेषताओं के बारे में, उसकी उत्पत्ति क्षेत्र के बारे में और उसके वर्गीकरण के विषय में हम पूरी जानकारी हमें होनी चाहिए। आइए आज हम बात करते हैं वायु राशि की जो उत्पत्ति है वो किन क्षेत्रों से, प्रमुख रूप से किन क्षेत्रों से होती है या उद्गम क्षेत्र के बारे में हम बात करते हैं। वायु राशि का जो प्रमुख रूप से छह जो हैं वो उसके उद्गम क्षेत्र हैं। जैसे ध्रुवीय सागरीय क्षेत्र, ध्रुवीय सागरीय क्षेत्र मतलब ध्रुव में स्थित जो जलीय हिस्से हैं या सागरीय भाग हैं, उसमें आपका आर्कटिक भी शामिल होता है, या मैं ये कहूँ कि उत्तरी जो ध्रुव के पास स्थित लगभग 65 डिग्री लैटिट्यूड के ऊपर जो प्रशांत महासागर या अटलांटिक महासागर की स्थिति है, ये भी उसके अंतर्गत आते हैं। तो ध्रुवीय सागरीय क्षेत्र, इसके बाद ध्रुवीय महाद्वीपीय क्षेत्र जैसे ग्रीनलैंड हो गया, साइबेरिया हो गया, या यूएसए का उत्तरी क्षेत्र हो गया, ये सब जो है वो ध्रुवीय महाद्वीपीय क्षेत्र में आते हैं। तीसरा जो है आपका उष्णकटिबंधीय सागरीय क्षेत्र, मतलब उष्णकटिबंध tropical zone, Tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में जो समुद्री हिस्से हैं उनमें जो वायु राशि की उत्पत्ति होती है उन क्षेत्रों में, उसे हम उष्णकटिबंधीय सागरीय क्षेत्र के अंतर्गत शामिल करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं उष्णकटिबंधीय महाद्वीपीय क्षेत्र। भाई उष्णकटिबंध में आपके सागर स्थित हैं, तो हमको पता है कि वहाँ पर महाद्वीपों की भी स्थिति है, तो चाहे वो अफ्रीका महाद्वीप का उत्तरी क्षेत्र हो या आपका संयुक्त राज्य अमेरिका का निचला क्षेत्र हो, यूरोप का दक्षिणी हिस्सा हो, ये सब जो है वो उष्णकटिबंधीय महाद्वीपीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। फिर नेक्स्ट है आपका भूमध्य रेखीय क्षेत्र। तो भूमध्य रेखीय क्षेत्र को हम उष्णकटिबंध के अंतर्गत भी शामिल कर सकते हैं, मतलब भूमध्य रेखा के लगभग पाँच डिग्री उत्तर और पाँच डिग्री दक्षिण की हम बात करें, यहाँ पर से जो वायु राशियों की उत्पत्ति होती है वो भूमध्य रेखीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है आपका मानसूनी क्षेत्र। मानसूनी क्षेत्र हमको पता है कि मानसूनी क्षेत्र के अंतर्गत हम प्रमुख रूप से अपने दक्षिण पूर्वी एशिया, जिसमें हमारा भारत भी शामिल है, इसे शामिल करते हैं। तो ये जो है वो प्रमुख रूप से आपके वायु राशियों के उद्गम क्षेत्र या जहाँ पर से वायु राशि की उत्पत्ति होती है, ये प्रमुख रूप से वो क्षेत्र हैं। अब हम बात करते हैं वायु राशि के वर्गीकरण, इसके क्लासिफिकेशन के विषय पर। तो वायु राशियों को या एयर मासेस को प्रमुख रूप से दो भागों में वर्गीकृत किया जाता है। पहला है आपका भौगोलिक वर्गीकरण। भौगोलिक वर्गीकरण में हम इसे अक्षांशों या लैटिट्यूड के अकॉर्डिंग जो है इसका विभाजन करते हैं। और नंबर टू है, देख पा रहे हैं आप, रूपांतरण के आधार पर, मतलब उसमें जो परिवर्तन होता है उसके आधार पर। तो ये परिवर्तन भी दो तरह से होता है। पहला है आपका ऊष्मागतिक वर्गीकरण और नंबर टू है इसका उसके मैकेनिज्म के आधार पर या यांत्रिकी के आधार पर जो उसमें रूपांतरण होता है उसकी हम बात करेंगे। तो आइए पहले इस विभाजन या वर्गीकरण के अंतर्गत हम देखते हैं वायु राशियों का भौगोलिक वर्गीकरण। भौगोलिक वर्गीकरण के अंतर्गत हम इसे दो वर्गों में विभाजित कर रहे हैं। पहला है आपका ट्रॉपिकल या उष्णकटिबंधीय और दूसरा है आपका पोलर या ध्रुवीय।
अब हम बात करते हैं, आप इस मानचित्र पर या इस पिक्चर पर आप देख पा रहे हैं कि जब हम उष्णकटिबंधीय कह रहे हैं या पोलर और ध्रुवीय कह रहे हैं, तो जब उष्णकटिबंध की बात करेंगे मतलब ट्रॉपिकल जोन, मैं फिर से रिपीट करना चाहूँगी कि कर्क और मकर रेखा के मध्य का क्षेत्र, तो यहाँ पर आपको दोनों ही चीज़ें मिलेंगी, मतलब महाद्वीप की भी उपस्थिति मिलेगी और महासागरों की भी उपस्थिति मिलेगी। तो कोई भी वायु राशि या एयर मास जो है वो दो जगह मतलब महाद्वीप और महासागर से एक साथ उसकी उत्पत्ति या उसका निर्माण जो है वो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर एक वायु राशि का की स्थिति जो है वो दोनों स्थानों पर होगी तो नेचुरली है कि उसके टेम्परेचर और प्रेशर या फिर ह्यूमिडिटी की जो विशेषताएँ हैं वो अलग होंगी, तो फिर वो एक वायु राशि हो ही नहीं सकती। हमने तो अभी कहा था कि उसके तापमान और आर्द्रता संबंधी जो दशाएँ हैं वो एक समान होनी चाहिए। वो कैसे होगी? हाँ, हम देखते हैं जब हम उष्णकटिबंधीय क्षेत्र की बात करते हैं तो उष्णकटिबंधीय में एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं, आ, जैसे हमारा आ, भारत हो गया, भारत में हम कोई वायु राशि की उत्पत्ति हो रही है तो वहाँ भी क्षेत्र के आधार पर उस वायु राशि के इसमें हमको अंतर मिलेगा विशेषताओं में, मतलब या तो वो हिमालयन रेंज के ऊपर कोई वायु राशि निर्मित हो रही है, या हम बात करते हैं थार के मरुस्थल के ऊपर कोई वायु राशि निर्मित हो रही है, तो उन दोनों की विशेषताओं में हमको नेचुरली है कि अंतर देखने को मिलेगा। एक जो है वो पर्वत चोटी के ऊपर स्थित है और एक जो है वो गर्म मरुस्थल या रेगिस्तान के ऊपर स्थित है। तो एक में वो क्या हो जाएगी, निचली सतह उसकी जो वायु राशि अगर वो गर्म है और वहाँ पर पहुँची तो वो निचली सतह उसकी ठंडी हो जाएगी। और यदि हम मरुस्थल की बात करें, गर्म मरुस्थल की, तो वो गर्म मरुस्थल में हम क्या देखेंगे कि वहाँ पर संवहन धाराएँ जो है वो निचली सतह से गर्म होने के कारण उत्पन्न होंगी। अब हम इसी में देखते हैं कि वो वायु राशि या तो भारत के स्थलीय भाग के अंदर उत्पन्न हो रही है, या हो सकता है कि वो हिंद महासागर के ऊपर बन रही हो या बंगाल की खाड़ी के ऊपर बन रही हो। तो दोनों में हमको क्या अंतर देखने को मिलेगा? एक तो तापमान संबंधी अंतर देखने को मिलेगा, उष्णकटिबंध में है लेकिन उसमें महाद्वीप और महासागर के ऊपर बनने के कारण वो गर्म और क्या होगी, शुष्क होगी, और एक जो सागरी भाग के ऊपर जो बन रहा है वो गर्म और आर्द्र होगी। चलिए हम इसी को देखते हैं। जो हम बबल की बात कर रहे थे, ये बबल जो है, हाँ, वायु राशियों में वायु राशि एक जगह स्थिर नहीं होती, उसमें मूवमेंट होता है, गति होती है। तो हमने अभी माना था कि आपके सामने ये जो बड़ा सा बबल, हम इसे मान के चल रहे हैं कि हजारों वर्ग मील या हजारों वर्ग किलोमीटर आ, बड़े एरिया में फैला हुआ है। तो इसमें मूवमेंट हो रहा है, ये अपनी आ, मतलब हर जगह पूरे ग्लोब में या पृथ्वी पे ये यात्रा कर रहा है। तो अपनी यात्रा के दौरान आप देख पा रहे होंगे कि ये बबल कभी आ, सागरों के ऊपर और सागर कैसा उष्णकटिबंधीय सागर के ऊपर से गुजर रहा है, और कभी अपनी यात्रा के दौरान ये महाद्वीप के ऊपर, और महाद्वीप कैसा कि कभी ये उष्णकटिबंध में स्थित महाद्वीप के ऊपर से गुजर रहा है तो कभी ये ध्रुवीय क्षेत्र के महाद्वीपीय क्षेत्र के ऊपर से अपनी यात्रा के दौरान गुजरता है। तो हम ये देखेंगे कि इस बबल की इस यात्रा के दौरान यहीं पर हम इसके वर्गीकरण में अंतर समझ लेते हैं कि जब ये उष्णकटिबंधीय सागर के ऊपर होगा, या मैं ये कहूँ कि पूरे ट्रॉपिकल जोन या उष्णकटिबंध में ही अगर इसकी यात्रा चल रही है तो उष्णकटिबंध की यात्रा में जब ये सागर के ऊपर होगा तो इसकी विशेषता क्या होगी कि ये गर्म और आर्द्र होगा, वाष्पीकरण अधिक होगा, आर्द्रता की मात्रा इसमें अधिक उपस्थित होगी। और जब ये अपनी यात्रा के दौरान किसी महाद्वीप से होकर गुजर रहा है तो इस बबल की विशेषता क्या होगी कि ये गर्म और शुष्क होगा। अब इसकी यात्रा में हम चलते हैं कि ये ध्रुवीय क्षेत्र से होकर गुजर रहा है। ध्रुवीय क्षेत्र में भी कभी ये महाद्वीप के ऊपर इसकी उत्पत्ति होगी और कभी महासागरों के ऊपर। तो जब आ, महासागर के ऊपर, ध्रुवीय क्षेत्र के महासागर के ऊपर इसकी स्थिति होगी तो इसकी विशेषता क्या होगी कि ये ठंडी और आर्द्र होगी। और जब ये ध्रुवीय क्षेत्र में ही किसी महाद्वीप से होकर गुजरती है या किसी स्थलीय भाग से होकर आ, में इसकी उत्पत्ति होगी, जैसे ग्रीनलैंड या यूरोप का उत्तरी क्षेत्र, साइबेरिया का कोई हिस्सा या अलास्का की यदि हम बात करें तो हम क्या देखेंगे, इसकी विशेषता ध्रुवीय क्षेत्र में होने के कारण ठंडी होगी और स्थलीय भाग या महाद्वीप के ऊपर होने के कारण इसमें शुष्कता होगी या ह्यूमिडिटी की मात्रा जो है वो बहुत कम होगी। तो ये हमने देखा इसका भौगोलिक वर्गीकरण। अब हम इसके रूपांतरण के आधार पर, जैसे हमने, मैंने भी बात की थी कि स्थिर नहीं होता है, इसमें मूवमेंट होता रहता है, गति होती है। तो ये रूपांतरण दो तरीके से हम इसमें देखते हैं। पहला है ऊष्मागतिक रूपांतरण और दूसरा है यांत्रिक रूपांतरण या उसमें होने वाला परिवर्तन। तो ऊष्मागतिक के अंतर्गत हम ये देखेंगे कि या तो वो वायु राशि जो है वो गर्म होगी या फिर ठंडी होगी। और यांत्रिक रूपांतरण के अंतर्गत हम देखेंगे कि वो ठंडी होने के साथ साथ जैसे डब्लू है, वार्म है, वो गर्म है, या के है काल्ड या कोल्ड है, ठंडी है, तो ये दोनों ही स्थिति में क्या होगा कि उसमें स्थिरता या अस्थिरता की दशा देखने को मिलेगी। स्थिरता की दशा कब मिलेगी हमको? कोई भी वायु जो है वो स्थिर कब होती है या अस्थिर कब होगी? जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, कोई वायु राशि किसी आ, कोई ठंडी वायु राशि है ना, हम ठंडी वायु राशि की बात कर रहे हैं। ये ठंडी वायु राशि अगर किसी गर्म मरुस्थल से होकर या किसी गर्म महासागरीय क्षेत्र से होकर गुजर रही है तो हम क्या देखेंगे कि इस वायु राशि की जो निचली सतह है, वायु राशि तो पूरी ठंडी है, लेकिन जहाँ पर से वो होकर गुजर रही है वहाँ पर का तापमान जो है वो क्या है, अधिक है। तो उस जगह के तापमान से ये प्रभावित होगा और उस वायु राशि की जो निचली सतह होगी, मतलब एक बड़े एरिया में ये फ्लो कर रहा है, तो इसकी निचली सतह जो है वो इस धरातली सतह के तापमान से प्रभावित होगी और इसके अधिक तापमान से इस वायु राशि की जो निचली सतह है वो भी क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। अब इसमें क्या प्रवृत्ति देखने को मिलेगी हमको? चूंकि ये गर्म हो गई तो नीचे से गर्म होने के कारण, निचली सतह गर्म होने के कारण इसमें संवहन धाराएं जो हैं वो उत्पन्न होंगी। आ, ये संवहन होगा, संवहन होने के कारण ऊपर की तरफ एटमॉस्फेयर में जाएगा, इसमें संघनन की प्रक्रिया होगी, बादल बनेंगे और वर्षा होगी। क्योंकि इसमें लंबवत गति हो रही है, है ना, लंबवत रूपांतरण हो रहा है, मतलब ये वर्टिकल मूवमेंट कर रहा है, है ना। और इसी को हम ये देखते हैं कि कोई गर्म वायु राशि भी, मतलब एक बड़े एरिया की जो वायु राशि उसकी विशेषता क्या है कि वो गर्म है, लेकिन वो जिस सतह से होकर गुजर रही है, हो सकता है वो किसी पर्वतीय क्षेत्र या किसी ध्रुवीय क्षेत्र के महाद्वीप से होकर वो गुजर रही है, तो उसकी वायु, उस वायु राशि की विशेषता क्या थी कि वो गर्म थी, लेकिन जैसे ही वो इस, उस ठंडे धरातल से होकर गुजरेगी तो उसमें क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा कि उस धरातल के प्रभाव से वो वायु राशि की निचली सतह भी ठंडी हो जाएगी और जब ठंडी हो जाएगी तो उसमें नीचे की तरफ भारी होगी और नीचे बैठने की प्रवृत्ति होगी। वो किस टाइप की वायु राशि हो जाएगी, स्थिर या स्टेबल। अब ये तो हो गया वायु राशियों का वर्गीकरण। अब इसमें हम थोड़ा ये देख लेते हैं या चर्चा करते हैं कि ये वायु राशियों को कुछ अंग्रेजी के लेटर से डिनोट किया जाता है, तो वो कौन-कौन से लेटर हैं।
हमने भौगोलिक वर्गीकरण की बात की थी और भौगोलिक वर्गीकरण में हमने देखा था, ये आपके सामने चार्ट में भी दिखाई दे रहा है। भौगोलिक वर्गीकरण के हम अंतर्गत हमने देखा नंबर वन है ट्रॉपिकल, और ट्रॉपिकल को हम टी से डिनोट करते हैं या हम इसी को उष्णकटिबंधीय कहते हैं। और दूसरा है आपका पोलर या ध्रुवीय, और पोलर को हम पी से डिनोट कर रहे हैं। उसके बाद हम आते हैं, देखते हैं हम इसमें टी के भी अगेन उसको क्लासिफाइड किया गया है सी टी और एम टी में। मतलब हमने भी बात की थी कि ट्रॉपिकल रीजन में भी हमको महाद्वीप भी मिलेगा और महासागर भी देखने को मिलेंगे। तो कॉन्टिनेंटल के लिए मतलब वो ट्रॉपिकल वायु राशि तो है ही, उसके साथ साथ वो क्या है उसमें महाद्वीपीय है या महासागरीय है। तो महाद्वीपीय के लिए हमने यहाँ पर आ, सी से उसे डिनोट किया है और सागरीय या महासागरीय के लिए हमने इसे मैरीटाइम कहा जाता है और मैरीटाइम को हम एम से डिनोट करते हैं। तो टी में भी हमने देखा कि या तो वो सी टी होगी या एम टी होगी, कॉन्टिनेंटल ट्रॉपिकल होगी या मैरीटाइम ट्रॉपिकल होगी। इसके बाद हम देखते हैं दूसरा आपका ट्रॉपिकल के बाद वो क्या है, आ, पोलर है। पोलर है तो अगेन पोलर रीजन में हमको कॉन्टिनेंट्स भी मिलेंगे और आ, सागर भी मिलेंगे। तो हम इसको कैसे डिनोट कर रहे हैं, पी में भी क्या वो सीपी है या एमपी है। कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल को हम सी से डिनोट कर रहे हैं, मैरीटाइम को एम से। क्या वो कॉन्टिनेंटल पोलर है या वो मैरीटाइम पोलर है, मतलब क्या वो महाद्वीपीय ध्रुवीय है या महासागरीय ध्रुवीय है। अब इन सब के साथ हमने फिर से मैंने भी बात की थी कि आ, उसके उष्मागतिक और आ, यांत्रिक यांत्रिकी जो रूपांतरण है या उसमें जो चेंज आते हैं उसके आधार पर कोई भी वायु राशि जो है वो अपनी विशेषता के आधार पर या तो W होगी, W को हम आ, किसको हम W से डिनोट कर रहे हैं, वार्म एयर मास मतलब गर्म वायु राशि, वार्म को हम W से डिनोट कर रहे हैं और ठंडी वायु राशि को हम कोल्ड या कॉल्ट के आ, से भी बुलाते हैं और काल्ट को हम के से डिनोट करते हैं। तो कोई भी वायु राशि जो है या तो गर्म होगी या ठंडी होगी, W होगी या फिर के होगी। अब वो गर्म या ठंडी वायु राशि में भी हमने भी चर्चा की थी कि या तो वो स्थिर होगी या अस्थिर होगी। जो वायु राशि निचली सतह से गर्म होगी वो अस्थिर होगी और जो निचली सतह से ठंडी होगी वो स्थिर वायु राशि होगी। तो स्थिर के लिए हम स्टेबल एस को उस एस से उसको डिनोट करते हैं और अस्थिर को हम अनस्टेबल या यू से इसको डिनोट किया जाता है।
तो ये हमने देखा वायु राशियों का वर्गीकरण, इसकी उत्पत्ति क्षेत्र, इसका इम्पोर्टेंस, महत्व क्या है कि हम वायु राशियों का अध्ययन करें।